आप जानते हैं कि पिछले समय के अंदर टेलीमेडिसिन की गाइडलाइंस को भी हम लोगों ने लॉन्च किया देश में, और आने वाले समय में टेलीमेडिसिन और ई फार्मेसी, ये जो कंसेप्ट्स हैं इनके साथ भी इसको अच्छी तरह से इंटीग्रेट किया जाएगा। टेलीमेडिसिन के ऊपर तो ऑलरेडी देश के अंदर लगभग 23 स्टेट्स को पार्टिसिपेट करके पिछले दिनों हमने सबके साथ कॉन्फ्रेंस भी किया था, जिसमें कि मेडिकल कॉलेज के बड़े से बड़े डॉक्टर और हमारे जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के ऊपर जो डिलीवरी हो रही है हेल्थ सर्विसेज की, उन लोगों के साथ यानी बेस्ट पॉसिबल एडवाइस का और जो ग्रास रूट लेवल पर जो रिसिपिएंट है हेल्थ सर्विसेज का, उसके साथ कनेक्ट का काम जो है ऑलरेडी शुरू हो चुका है। और अलग-अलग पैमाने पे डॉक्टर टू डॉक्टर और डॉक्टर टू पेशेंट, उसके अंदर डेढ़ लाख से ज़्यादा कंसल्टेशंस ऑलरेडी हो चुके हैं। और हम लोगों का आने वाले समय में ये सारी जितनी भी टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके और इंडिविजुअल लोगों के डिटेल्ड इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड्स, और इसके कारण शायद जो अल्टीमेट जो यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के गोल को शुरू करने के लिए आयुष्मान भारत शुरू किया गया था, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स का क्रिएशन हुआ। अब ये सब प्रकार के डाटाज और जब ये डिजिटली स्टोर होंगे, इनका एक्सेस सबको इजीली उपलब्ध होगा, तो डॉक्टर्स के लिए भी किसी मरीज़ के लिए बेस्ट पॉसिबल जो एडवाइस है उसको देना उस डाटा के आधार पर वो और ज़्यादा आसान होगा, लोगों के लिए ये अफोर्डेबल होगा, थॉरली कॉम्प्रिहेंसिव होगा। और इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि जो आने वाले समय में रिसर्च के पैरामीटर्स हैं, जब अगर आप कल्पना करिए कि देश के 135 करोड़ लोगों का जो डाटाज है बीमारी के बारे में और उनके बारे में जो भी जानकारियां हैं वो उपलब्ध होंगी, तो बहुत सारी बीमारियों का प्रिवलेंस, बीमारियों के संदर्भ में हमें कैसे आगे क्या-क्या स्ट्रैटेजीज अपनानी है, ये आगे फ्यूचर के अंदर इन सब दिशाओं के अंदर भी हमारा जो है काम। एक बड़ी स्कीम होती है तो उसको एक पायलट के रूप में विकसित किया जाता है। और जैसे उदाहरण के लिए जब हमने भारत को पोलियो मुक्त करने का सपना देखा था तो हमने उसको पायलट को दिल्ली में सफलतापूर्वक इम्प्लीमेंट करके दो उन्नीस सौ चौरानवे में दिखाया। और जब उसको हमने इम्प्लीमेंट कर दिया और दिल्ली में हमने ये दिखा दिया कि एक एक बच्चे को उसकी माँ के साथ पोलियो केंद्र पर ले जाया जा सकता है, तो वो सारे देश में भी रेप्लिकेट हो गया। सारे देश में ही नहीं रेप्लिकेट हुआ, वो सारे साउथ ईस्ट एशिया में रेप्लिकेट हो गया। अब बाद में वो इतना बड़ा अफ्रीका में आंदोलन बन गया। तो कोई भी बड़ी स्कीम है उसके लिए एक सफल पायलट डेवलप करना और फिर उस पायलट के आधार पर जो भी उसमें अनुभव आएंगे, जो भी उसमें इम्प्रूवमेंट्स समय समय पे करने हैं, ये सारी की सारी चीज़ें करके, और मैंने कहा कि कुछ ही महीनों के अंदर जो है इसको सारे देश के अंदर हम रोल आउट करेंगे। उसके लिए साइमल्टेनियसली तैयारियां चल रही हैं, लेकिन आज अभी हमने जैसे छः स्थानों के लिए जहां पर मैंने कहा वहाँ के लिए रजिस्ट्रीज वगैरह ओपन हो गई हैं। अब कोई अपना हेल्थ आईडी जो है एक पर्टिकुलर ईमेल आईडी के ऊपर जाकर जो है एक उस पर वेबसाइट पे जाके जो है सीधा अपना आईडी लोग बनाना शुरू कर सकते हैं, डॉक्टर्स अपने को रजिस्टर करना शुरू कर सकते हैं, हेल्थ फैसिलिटीज़ की रजिस्ट्रेशन हो सकती है। जैसे जैसे ये आज तो सिर्फ अभी सुबह प्रधानमंत्री जी ने घोषणा किया है, लेकिन जैसे जैसे लोगों को इसकी और विस्तृत जानकारी मिलेगी, मुझे पूरा विश्वास है कि देश का हर व्यक्ति इस इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड का, इस नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का पार्ट बनने में बहुत उत्सुकता से और बहुत उत्साह से भाग लेगा।